आइए अब डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स से लेकर स्विच बोर्ड तक आउटपुट देखें। बेडरूम तक MCB switch output B phase से है। बेडरूम एक के लिए हमें एक 32 एम्पियर और एक 16 एम्पियर एमसीबी आउटपुट तार चाहिए। 16 एम्पियर एमसीबी स्विच आउटपुट के लिए हमें 2.5 वर्ग मिलीमीटर आकार की तार चाहिए। 32 एम्पियर एमसीबी स्विच आउटपुट के लिए हमें 2.5 वर्ग मिलीमीटर आकार की तार चाहिए। चरण एक, आवश्यक वायरिंग, केबल और केसिंग स्ट्रिप को डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स से बेडरूम एक स्विच बोर्ड तक माप कर काटें। माप टेप से डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स स्विच बोर्ड तक दूरी मापें। एक केसिंग स्ट्रिप लें और इसे मापें और फिर आरी ब्लेड से इसे काटें। रोल से ज़रूरी एक वर्ग किलोमीटर नीली केसिंग वायरिंग केबल निकालें और इसे काटें और कम से कम 10 इंच लंबी तार अलग से रख लें। इसी प्रकार रोल से 2.5 वर्ग मिलीमीटर नीली केसिंग वायरिंग केबल निकालें और इसे काटें। न्यूट्रल और ग्राउंड कनेक्शनों के लिए रोल से इतनी ही लंबी काली और हरी तार निकालें और काटें। चरण दो, वायरिंग केबल्स को डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से कनेक्ट करें और उसे बेडरूम एक तक रूट करें। एक वर्ग मिलीमीटर तार का टुकड़ा लें और उसे तार के छोर के बी फ़ेज़ के 16 एम्पियर एमसीबी आउटपुट से जोड़ दें। 2.5 मिलीमीटर तार का टुकड़ा लें और उसे तार के एक छोर के बी फ़ेज़ के 32 एम्पियर एमसीबी आउटपुट से जोड़ दें। इसी प्रकार अन्य कमरों के लिए लाल, पीली और नीली तारों को उनके संबंधित एमसीबी स्विचों के आउटपुट टर्मिनलों से जोड़ें। काली तार लें और इस न्यूट्रल वायर कनेक्टर आउटपुट से जोड़ें। अर्थिंग के लिए कटी हुई हरी तार लें और इसे एमसीबी ग्राउंड आउटपुट से जोड़ें।
इसके बाद वायर केसिंग स्ट्रिप लें और इसे दीवार पर लगा दें डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स से कमरों के स्विच बोर्डों तक। ड्रिलिंग मशीन से दीवार में छेद करें। पेचों को कसकर दीवार पर वायर केसिंग स्ट्रिप लगाएँ। सभी ज़रूरी वायरिंग केबलों को वायर केसिंग स्ट्रिप के ज़रिए डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स से बेडरूम एक तक ले जाएँ। अंदरूनी वायरिंग के लिए तारों को अंदर लगे पाइपों के ज़रिए ले जाएँ और केवल छोरों को लगाने के लिए छोड़ दें। हमने डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से बेडरूम एक के स्विच बोर्ड तक वायरिंग का काम पूरा कर लिया है। कॉरिडोर, बैठक, बाथरूम, रसोई और बेडरूम दो के अन्य सभी स्विच बोर्डों के लिए इसी प्रकार काम करना है।